हेलो बच्चों, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, जिसमें हमारी क्लास का आज का टारगेट है कि सिंपली हम लोग स्टैंडर्ड कॉस्टिंग पूरा खत्म कर देंगे आज की क्लास में। तो हमने पढ़ लिया भाई मटेरियल वेरिएंसेस क्या होता है, हमने लेबर वेरिएंसेस भी पढ़ लिए। अब हमारा लास्टली बचा है ओवरहेड का वेरिएंसेस वाला पार्ट। ओवरहेड वेरिएंसेस वाले पार्ट में मैं तुम लोग को पहले ही बता के रखा था कि दो पार्ट तुमको देखने को मिलता है, एक वेरिएबल से रिलेटेड होता है, फिक्स पोर्शन से रिलेटेड होता है। क्योंकि जैसा कि हम लोग को पता है कि ओवरहेड्स भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक है वेरिएबल पोर्शन, एक है फिक्स पोर्शन। तो हम लोगों को दोनों के अलग-अलग वेरिएंसेस कैसे होते हैं उसके ऊपर आज डील करना है क्लास में। तो फटाफट से बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और हेडिंग डालेंगे। पहले हम लोग वेरिएबल वाला पोर्शन कवर करेंगे, तो वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस पहले हम लोग निकाल लेते हैं। Variable overheads variances, okay, so let's start with this. तो इसके अंदर तुम लोगों को टोटल तीन चीज निकालनी है, जैसे M one, M two, M three, M four, L one, L two, L three, L four, L five, वैसी V O one, V O two, V O three, ठीक है। तो सबसे पहले निको वी ओ वन क्या होता है, वी ओ वन क्या होता है, ये होता है तुम्हारा बेटा एक्चुअल वेरिएबल ओवरहेड्स, ठीक है। अब ये एक्चुअल वेरिएबल ओवरहेड्स आपको किस प्रकार, किस प्रकार से निकालना है, तो वही सिंपल तरीका है भाई, जो भी एक्चुअल का डेटा दिया होगा उसको लेके तुमको निकाल लेना है। तो या तो कभी-कभी क्वेश्चन क्या कर देता है, देखो मैं बता रहा हूं, ये तुम लोग को मल्टीपल तरीके से दिया हो सकता है। एक तो तुमको एक्चुअल आवर्स दे देगा, जितने देर काम चला है, और एक्चुअल रेट पर आवर दे देगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, एक्चुअल आवर को एक्चुअल रेट पर आवर से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। सेकेंड थिंग, तुम लोगों को कभी-कभी, मतलब कभी-कभी क्वेश्चन का मन करेगा यार आज लड्डू खिलाते हैं बच्चों को, तो लड्डू खिलाएगा, कभी-कभी तुमको question directly actual amount provide कर देगा, ठीक है बच्चों, आ रही बात समझ में? फटाफट से बोलो हाँ, हाँ जी। और थर्ड केस में हो सकता है, ये बहुत एक्सट्रीम सिचुएशन होगी कि तुम लोगों को वो एक्चुअल आउटपुट दे देगा और उसको तुमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक्चुअल रेट पर यूनिट से, ठीक है। तो इस बेसिस पे भी दे सकता है, मतलब यार ओवरहेड्स तो आउटपुट के बेसिस पे भी हो सकता है और आवर्स के बेसिस पे भी हो सकता है। तो अगर तुमको लेट से दे के रखा है दस घंटे और हर घंटे का रेट तुम्हारा पांच रुपए, तो दस इंटू पांच पचास रुपए हो गया। कभी-कभी ऐसा होता है कि तुम लोगों का जो ओवरहेड देता है वो यूनिट के बेसिस पे रहता है, तो तुमने हंड्रेड यूनिट्स प्रोड्यूस किए, हर यूनिट के पीछे तीन रुपए का खर्चा हुआ, तो हंड्रेड इंटू थ्री थ्री हंड्रेड हो जाएगा। आ रही बात समझ में? यस। और कभी-कभी क्वेश्चन बोलेगा आज बहुत दिन से बच्चों को हमने लड्डू नहीं खिलाया, तो लेट्स डू सम लड्डू, तो वो तुमको एक्चुअल अमाउंट ही प्रोवाइड कर देगा वेरिएबल ओवरहेड्स का। तो दैट्स गुड ना? यस भैया, वेरी कूल। ओके, वीओ टू कैसे निकलेगा? वही भाई साहब, तुम्हारा वीओ टू होता है स्टैंडर्ड Variable overhead based on actual data, actual hours या एक्चुअल आउटपुट, इनमें से कुछ भी, ठीक है। एक्चुअल आवर्स भी हो सकता है, एक्चुअल आउटपुट, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो ये तुम कैसे निकालोगे, जो भी तुम्हारा एक्चुअल आवर्स होगा इसको मल्टीप्लाई कर दोगे स्टैंडर्ड रेट पर आवर से। आ रही है बात समझ में? यस। अब कभी-कभी क्वेश्चन में स्टैंडर्ड रेट नहीं दिया रहेगा, तो स्टैंडर्ड रेट निकालने का कार्यक्रम तुम्हारा बहुत ईजी रहेगा। Standard rate is equal to, अब तुमको पर आवर चाहिए ना स्टैंडर्ड रेट, या फिर यहाँ पर हो सकता है एक्चुअल आउटपुट भी दे देना, इस एट अ सेम टाइम यहाँ पर एक्चुअल आउटपुट भी बोल सकता है, एक्चुअल आउटपुट भी बोल सकता है। तो इस चीज को ध्यान रखना, उसके अकॉर्डिंग टू आउटपुट के अगेंस्ट पे भी चीजें निकाल सकते हो। तो तुम्हारा स्टैंडर्ड रेट कैसे निकलेगा, जो भी तुमको ओवरहेड दिया रहेगा बजटेड या स्टैंडर्ड, उसको डिवाइड कर देना बजटेड आवर से, तो तुमको रेट पर आवर मिल जाएगा, ठीक है, तुमको रेट पर आवर मिल जाएगा। आ रही है बात समझ में? यस। तो ये तुम्हारा वी ओ टू निकालने का तरीका होगा, और बस एक और निकालना है हमको, वी ओ थ्री निकालना है। तो ये होता है standard variable overhead for actual output. तो standard overheads for actual output, जैसे हम लोग वहां पर निकालते थे ना, आ, standard quantity for actual production, standard hour for actual production, वैसे यहाँ निकाल रहे हैं standard variable overhead for actual production और actual output we can say. तो इसको तुमको लेना है actual output. Basically actual output कौन सा, तुम्हारा standard time for actual production, ठीक है, अगर टाइम के बेसिस पे, और standard output for actual production. तो इसको तुमको एक्चुअल आउटपुट लेना है, मल्टीप्लाई करना है स्टैंडर्ड रेट से। निकालने का तरीका फिर से सेम रहेगा। तो बस इसमें तुमको ती, <coughs> तीन ही निकालना है, V O one, V O two and V O three, that's it. इतनी कहानी इस पे होती है और इसी के बेसिस पे इसके वेरिएंसेस निकालते हैं। तो पहले इसको नोट डाउन करो फटाक से। अब यहां पर लिखते हैं हम variable overheads cost variance, variable overheads cost variance दो हिस्सों में बढ़ जाएगा, variable overheads expenditure variance, variable overheads efficiency variance. चलो, तो वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस निकलेगा वही भाई लास्ट माइनस फर्स्ट।
ओवरहेड्स निकलेगा सेकंड माइनस फर्स्ट और ये निकलेगा थर्ड माइनस सेकंड करने से। तो ये तुम्हारा ओवरहेड्स की कहानी है। बस बेटा बस, इसके बाद हम लोग बोलते हैं खत्म बेटे खत्म। क्यों? क्योंकि वेरिएबल है, ओवरहेड से भी इतना ही पोर्शन कवर करता है। तो फटाफट से एक एक बार अपन डिस्कस करेंगे वी ओ वन क्या होता है। वेरिएबल ओवरहेड्स वन का मतलब होता है, तुम सोचे कि तुम्हारा स्टैंडर्ड टोटल जो वेरिएबल कॉस्ट आएगा, तुमने एक स्टैंडर्ड सेट किया, हाँ भाई इतना आ सकता है, दो लाख आया, तुम्हारा एक्चुअल आया डेढ़ लाख, दो लाख माइनस डेढ़ लाख, हमेशा स्टैंडर्ड माइनस एक्चुअल होता है, दो लाख माइनस डेढ़ लाख पचास हजार फेवरेबल तुम्हारा क्या हो जाएगा ओवरहेड। तो मतलब इन टोटल स्टैंडर्ड कितना है और इन टोटल एक्चुअल कितना है, इसके बीच में डिफरेंस। जनरली तुम नोटिस करोगे तो चाहे वो मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस हो, चाहे वो लेबर कॉस्ट वेरिएंस हो, चाहे वेरिएबल ओवरहेड्स वेरिएंस हो, चाहे तुम फिक्स्ड में भी पढ़ोगे, अभी फिक्स्ड वाला भी पढ़ेंगे, सब में पहला पोर्शन होता है भाई in totality standard minus actual, in totality. इसी को दो टुकड़ों में हम तोड़ते हैं, ठीक है, इसी को हम दो हिस्सों में बांट देते हैं, और वो दो, दो हिस्से कौन से हैं, expend, variable overhead expenditure variance और एफिशिएंसी वेरिएंस। एक्सपेंडिचर रेट में दिक्कत आने की वजह से, रेट में चेंजेस आने की वजह से, देखो यहाँ देखोगा V O two minus V O one, V O two में आपको क्या दिखेगा, एक्चुअल आवर्स है, यहाँ भी, यहाँ पर भी एक्चुअल आवर्स है, फर्क कहां पर है, स्टैंडर्ड रेट एक्चुअल रेट। तो यहां पर जो रेट में डिफरेंस आया, मतलब आप सोचे थे कि तुम्हारा वेरिएबल ओवरहेड्स पर यूनिट कितना जाएगा, पांच रुपए जाएगा लेट से, लेकिन आपका लग गया चार रुपए या फिर लग गया छह रुपए। तो बेसिकली एक्चुअल, एक्चुअल आवर्स तो सेम है, लेकिन रेट में डिफरेंस आया, रेट कम हुआ या ज्यादा हुआ, तो इस वजह से दिक्कत आई। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा ओवरहेड एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर खर्चा वेरिएंस। फिर आएगा एफिशिएंसी वेरिएंस। एफिशिएंसी वेरिएंस का मतलब आपको लगा था खर्चा कम होगा, एफिशिएंसी आपकी ज्यादा चल रही होगी, मतलब बेसिकली आपने एफिशिएंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से जज किया था कि एक लेबर हो सकता है कि एक घंटे में इतना यूनिट्स बना ले, पर उसने एक्चुअल में कुछ और यूनिट्स बना के दिया आपको, ज्यादा या कम, ठीक है, तो एफिशिएंसी में दिक्कत आएगी। तो इसलिए यहां पर देखो तुमको दिखेगा V O three minus V O two, तो यहां पर दोनों जगह तुम देखोगे, दोनों जगह तो स्टैंडर्ड रेट्स यूज हुए, बट यहां पर standard hours for actual production है और यहां पर एक्चुअल आवर्स है। तो ये standard hours for actual production होगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब फटाफट से लिखो यहाँ, standard hours for actual production, ठीक है। या फिर जब आउटपुट पे बेस्ड होगा तो फिर एक्चुअल आउटपुट ही लेंगे और उसको फिर अपन स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्चुअल आउटपुट ही लेंगे और फिर उसको स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर आवर्स में होगा तो मैं तुमको पर्दा दिखा रहा हूं बेटा, पर्दा है, पर्दा है, तो पर्दा हटा के देखेंगे तो स्टैंडर्ड आवर्स है और ये एक्चुअल आवर्स है। तो स्टैंडर्ड आवर्स को अपन एक्चुअल आवर्स से कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, कि हमने सोचा था भाई इतनी एफिशिएंसी होगी लेबर्स की, इतना वो लोग प्रोडक्शन करने में कैपेबल ऑफ होंगे, बट वो नहीं रहे, उन्होंने कुछ, अ, कमी दिखा दी या कुछ ज्यादा दिखा दिया उन्होंने अपना, भाई एकदम जज्बा रेड बुल पी के आए थे, अ, दस यूनिट सोचे थे बारह यूनिट बना दिए, या एकदम अरे चाय पीने वालों में से दस में दस यूनिट सोच के आए थे आठ यूनिट बना दिए, तो एफिशिएंसी में डिफरेंस आएगी। तो उस वजह से आपको ये देखने को मिलेगा। फटाफट से नोट डाउन कर लो।
ठीक है, हाँ जी भैया, हाँ जी, बढ़िया बढ़िया। ठीक है बच्चों, क्या हम क्वेश्चन करने के लिए तत्पर हैं? बिल्कुल भैया, क्वेश्चन करने के लिए हम हमेशा तत्पर रहते हैं, हम हमेशा रेडी रहते हैं। ओके चलो, तो पहला क्वेश्चन मैं तुम लोग को कराना चाहता हूँ फटाफट से, मेरे साथ में देखोगे तो साथ में देखते हैं। ठीक, चलो बोल रहा है from the following information of G limited. वाह वाह वाह, जी जी, कैलकुलेट करो variable overhead cost variance, variable overhead expenditure variance और ओवरहेड एफिशिएंसी वेरिएंस, मतलब तीनों ही निकाल देना है। ठीक है, तो देखो तुम्हारे पास बजटेड प्रोडक्शन कितना है, 6000 यूनिट, मतलब आप सोचे कि आप 6000 यूनिट्स बनाओगे। ठीक है, you think that you are going to produce 6000 units. Variance overhead कितने का आ गया, 1,20,000 का। बजटेड ओवरहेड वेरिएंस कितना आ गया, 1,20,000 रुपए का आपका खर्चा हो गया। ठीक है, standard time for 1 unit of output 2 घंटा है, तो बेसिकली आपने स्टैंडर्ड टाइम कितना सोचा इन टोटल, अगर एक यूनिट के लिए, एक यूनिट के लिए आपने 2 घंटा सोचा तो 6000 यूनिट के लिए कितना सोचे होगे आप, 6000 इंटू 2। आपने सोचा कि हम 12000 घंटे का प्रोडक्शन करेंगे, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड आपने सोचा 12000 घंटे का। ठीक है, एक्चुअल प्रोडक्शन आपकी होगी 5900 यूनिट की, एक्चुअल ओवरहेड इनकर हो गया 1,22,000 का, और एक्चुअल आवर्स वर्क आपका हुआ 11600 घंटे का। आ रही बात समझ में? तो ये आपका क्वेश्चन है बच्चों। ठीक है, यस भैया, चलो तो यहाँ पर हम करने जा रहे हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, 13, V O one, actual variable overheads. तो एक्चुअल वेरिएबल ओवरहेड तुम्हारा कितना निकला, वी ओ वन में निकालना है हमको। ये तुम्हारा देखो 1,22,000 क्वेश्चन में दिया हुआ है, 1,22,000 ये हुआ तुम्हारा एक्चुअल। वी ओ टू में क्या करना है आपको, एक्चुअल आवर्स लेने हैं, एक्चुअल आवर्स लेने हैं 11,600 घंटे, पर रेट स्टैंडर्ड लेना है। अब स्टैंडर्ड रेट क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन नहीं है, पर क्या मैं पर आवर रेट निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकता हूं। 1,20,000 रुपए का खर्चा मैंने सोचा था जब मैं 12,000 घंटे काम कराने वाला था। ठीक है, स्टैंडर्ड देखो ना, स्टैंडर्ड मैंने 1,20,000 रुपए सोचा था खर्चा जब मैं 12,000 घंटे काम कराने वाला था। तो 1,20,000 डिवाइड कर दो 12,000 से, तो तुम्हारा पर आवर रेट आ रहा है 10 रुपए। Budgeted per hour rate budgeted आ रहा है 10 रुपए, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 1,16,000 रुपए।
वी ओ थ्री तुम्हारा जो भी एक्चुअल आउटपुट है, एक्चुअल आउटपुट कितना है 5900 यूनिट्स, इसको मल्टीप्लाई कर दो स्टैंडर्ड रेट, स्टैंडर्ड रेट से। अब यूनिट्स के बेस में रेट कैसे निकलेगा, तो मैं सोचा था मैं एक लाख बीस हजार रुपए का खर्चा करूंगा जब मैं 6000 यूनिट्स बनाऊंगा। आ रही बात समझ में? एक लाख बीस हजार रुपए का खर्चा करूंगा जब मैं 6000 यूनिट्स प्रोड्यूस करूंगा, तो one lakh twenty thousand divided by छह हजार, पर यूनिट रेट कितना आ गया budgeted, per unit rate budgeted आ गया 20 रुपए, है ना। इसको इससे डिवाइड कर दिए तो पर यूनिट रेट आ गया 20 रुपए बजटेड, ठीक है, स्टैंडर्ड रेट। तो यहां पर लिख दो 20, तो 5900 इंटू 20 करोगे तो ये आ रहा है 1,18,000। तो ये तुम्हारा आ गया V O one, V O two and V O three, very very easy, ठीक है। वेरिएबल्स वाले पोर्शन मतलब ओवरहेड्स वाले पोर्शन बहुत इजी है, चाहे वेरिएबल की बात करूं चाहे फिक्स्ड की बात करूं, इट इज रियली इजी। चलो जी देखो यहां पर फटाफट से लिखो variable overheads, variable overheads cost variance, इसका दो हिस्सों में बांट दो, expenditure variance, okay, expenditure variance, efficiency variance. Expenditure के केस में VO two minus VO one, efficiency के केस में VO three minus VO, okay, हाँ जी भैया। चलो अब एक एक करके डेटा प्लॉट करते हैं। वीओ थ्री कितना है, एक लाख अट्ठारह हजार, एक लाख बाईस हजार, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, चार हजार एडवर्स। वीओ टू कितना है, एक लाख सोलह हजार माइनस एक लाख बाईस हजार, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, छः हजार एडवर्स। और वीओ थ्री कितना है, एक लाख अट्ठारह हजार माइनस वीओ टू एक लाख सोलह हजार, दो हजार फेवरेबल। लो जी, तो ये तुम्हारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। फटाफट से नोट डाउन कर लो इसको। इसके बाद बेटा नेक्स्ट हम लोगों को वेरिएबल तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चर्चा करना है फिक्स के ऊपर, फिर उसके बाद वेरिएबल जनरली क्या होता है क्वेश्चन एग्जाम में आता है वेरिएबल फिक्स का मिक्स ही आता है, तो हम लोग फिक्स भी एक बार डिस्कस करते हैं, उसके ऊपर भी क्वेश्चन करेंगे ताकि हम लोग को दोनों चीजें क्लियर हो जाए। चलो हेडिंग डालो, फिक्स्ड ओवरहेड्स वेरिएंसेस, चलो लिखो जी एफ ओ वन, फिर वही इसमें पांच बनेंगे, ठीक है। तो एफ ओ वन तो सब में सेम होता है, यही एक्चुअल, एक्चुअल ओवरहेड्स। अब या तो तुम लोगों को यहां पर दिया रहेगा एक्चुअल आवर्स, उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तुमको एक्चुअल रेट पर आवर से। अब तुम सोचोगे भैया ओवरहेड्स कब से आवर्स के बेसिस पे होने लगा? बेटा ओवरहेड्स के ऊपर ज्यादा प्रॉपर कंट्रोल एक्सरसाइज करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, ओवरहेड्स को भी यूनिट्स के बेसिस पे या आवर्स के बेसिस पे एलोकेट करती है। जैसे कि तुम लोग कॉस्ट शीट बनाते हो तो तुम लोग देखे होगे कि जब भी हम लोग नेक्स्ट फर्दर पीरियड की कॉस्ट शीट बनाते हैं, हम, हम जो फिक्स्ड वाला पोर्शन होता है उसको भी हम लोग प्रोपोर्शनेट कर देते हैं। रीजन बड़ा सिंपल है, क्योंकि हम चाहते हैं देखो फिक्स्ड वाला पोर्शन जो है वो होके रहेगा, चाहे एक लाख रुपए हो रहा है, चाहे दस हजार यूनिट बनाओ, बीस हजार यूनिट बनाओ, पचास हजार यूनिट बनाओ, लेकिन अगर मैं अपनी प्रोडक्शन को एक लिमिट तक लेके जाऊं तो उससे क्या मेरा फिक्स्ड ओवरहेड ज्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब हो सकता है, तो इसलिए हम ऐसा करते हैं।
हाँ जी बच्चों, तो देखो ये आपको नोट करना है F O one, F O two, F O three, F O four, F O five. एक एक करके मैं एक्सप्लेन करते जाता हूँ। एफ ओ वन के अंदर हम लोग सिर्फ बात कर रहे होंगे एक्चुअल ओवरहेड्स के बारे में। क्वेश्चन में किसी भी तरीके से इंफॉर्मेशन दी हुई है एक्चुअल के बारे में तो उसको निकाल लेना है। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में, like most of the question में, नाइंटी परसेंट क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन रहेगा एक्चुअल ओवरहेड्स, तो उसको उठा लेना है। उसके अलावा अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है तो तुमको एक्चुअल आवर्स ले लेना है और उसको एक्चुअल रेट पर आवर से मल्टीप्लाई करना है। ये भी नहीं दिया है तो एक्चुअल आउटपुट लेना है और actual output actual rate per unit से मल्टीप्लाई कर देना है, तो तुमको एक्चुअल ओवरहेड मिल जाएगा। एफ ओ टू के अंदर तुम लोग स्टैंडर्ड रेट के बारे में, स्टैंडर्ड ओवरहेड्स के बारे में बात करेंगे, कंप्लीटली स्टैंडर्ड ओवरहेड्स के बारे में। तो या तो क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन होगा स्टैंडर्ड ओवरहेड्स उठा लो, अगर नहीं गिवन है तो स्टैंडर्ड आवर्स दिया रहेगा तो स्टैंडर्ड रेट पर आवर से मल्टीप्लाई कर दो, स्टैंडर्ड आउटपुट दिया रहेगा तो standard unit, uh, standard rate per unit से मल्टीप्लाई कर दो, और अगर स्टैंडर्ड डेज दिया हुआ है तो, uh, रेट पर डे से मल्टीप्लाई कर दो, स्टैंडर्ड रेट पर डे से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये एफ ओ टू निकल जाएगा तुम्हारा। तो बेसिकली तुमको एफ ओ वन में एक्चुअल, एफ ओ टू में तुमको स्टैंडर्ड निकालना है, क्लियर है। मतलब एफ ओ वन में एक्चुअल निकालने पे ध्यान देना है, एफ ओ टू में स्टैंडर्ड निकालने पे ध्यान देना है, ठीक है। एफ ओ थ्री से तुम्हारा चालू होगा game. F O three, F O four same है, बस फर्क इतना है तुमको स्टैंडर्ड ओवरहेड्स निकालना है for actual production in days और on the basis of days, और यहां पर तुमको स्टैंडर्ड ओवरहेड्स निकालना है for actual production on the basis of hours.
अगर क्वेश्चन में दोनों में से कोई भी एक इंफॉर्मेशन मिसिंग है, जैसे आवर्स मिसिंग है तो भाई ये दोनों सेम ही हो जाएगा, डेज मिसिंग है दोनों सेम ही हो जाएगा, क्योंकि अपन इक्वल एज्यूम कर जाएंगे, ठीक है। और एफ ओ फाइव में तुमको वही निकालना है actual hours for standard production, और फिर उसको तुमको मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये देखो तुम्हारी जो भी, या फिर तुम बोल सकते हो जो भी तुम्हारी एक्चुअल प्रोडक्शन है उनको तुम सीधा स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई कर दोगे पर यूनिट, ठीक है। तो एक ही बात होती है, दोनों का मतलब एक ही होता है, standard hours for actual production निकालो और, अ, रेट पर आवर से मल्टीप्लाई करो, या फिर एक्चुअल प्रोडक्शन जो भी तुम्हारी है उसको डायरेक्टली स्टैंडर्ड रेट जो तुम निकालोगे पर यूनिट उससे मल्टीप्लाई कर दो। तो ये तुम्हारा पूरा F O one two three four and five हो गया। क्लियर है सबको? यस भैया। इतने ये मैक्सिमम पॉसिबल तरीके हो सकते हैं, इसके अलावा क्वेश्चन और कोई तरीके से तुम्हारे साथ खेल ही नहीं सकता। इतने तरीके से क्वेश्चन तुम्हारे साथ मैक्सिमम खेल सकते हैं। तो ये मैंने तुम्हारा पूरा प्ले एरिया बता दिया जहां जहां पर क्वेश्चन तुम्हारे साथ गेम्स खेलेगा। चलो फाइनली अपन वेरिएंसेस लिख लेते हैं। पांच वेरिएंस बनेंगे इसके अंदर, हाँ, नहीं छह बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ छह बन जाएंगे। तो यहाँ लिखो fixed overheads cost variance, fixed overhead volume variance, fixed overhead budget variance. इसको ऐसे तुम लोग एक्सपेंडिचर भी बोल सकते हो अगर चाहो तो, एक्सपेंडिचर वेरिएंस एक ही बात है, तीन हिस्सों में टूट जाएगा। Fixed overhead calendar variance, capacity variance, efficiency variance. Solve करने का तरीका हमारा सेम रहेगा जैसे पहले होता था। एफ ओ फाइव को पहले हम एफ ओ वन से माइनस कर देंगे, फिर ये हो जाएगा तुम्हारा F O two minus F O one, क्योंकि ये बात कर रहा है किसके बारे में, एक्सपेंडिचर के बारे में, that means rate में चेंज के बारे में बात कर रहा है ये, ठीक है। फिर ये तुम्हारा हो जाएगा F O five minus F O two, फिर वही F O three F O four यहाँ इंसर्ट करेंगे और, अ, छोटे से बड़ा लिख देंगे, F O three minus F O two, F O four minus F O three, F O five minus F O four, ठीक है, that's it. वही तरीका है जैसा हम लोगों ने किया था लेबर के अंदर। ओके बच्चों, okay, note it down fast.
ओके चलो जी क्वेश्चन करके देखते हैं एक बार, समझ में आती है कि नहीं बात हमें। Cost details of J and G limited for the month of September 2020 is as follow. Fixed overhead आपको बजटेड भी दे के रखा है, एक्चुअल भी दे के रखा है। तो ये देखो भाई F O one F O two तो यही मिल गया, आधा काम तो यही खत्म हो गया, F O one F O two यही मिल गया। यूनिट्स ऑफ प्रोडक्शन दे के रखा है, standard time for one unit दे के रखा है दो घंटा, ठीक है। तो अगर सात हजार पांच सौ यूनिट बनाने का प्लान था और एक यूनिट के लिए हमने सोचा हमको दो घंटे लगने वाले हैं, सेवन टू जा फोर्टीन, फाइव टू जा टेन, तो हम, हमने सोचा कि हमको स्टैंडर्ड टाइम लगेगा पंद्रह हजार घंटे। क्या सोचा हमने, हमको स्टैंडर्ड टाइम लग जाएगा पंद्रह हजार घंटे इन टोटलिटी, यही सोचा ना, क्योंकि मैं सोचा कि एक यूनिट को बनाने में दो घंटा लगेगा और मैं टोटल सात हजार पांच सौ यूनिट बनाऊंगा, तो इस सिंपल शब्दों में मैं सोचा कि मैं पंद्रह हजार घंटे काम करूंगा, दैट्स इट, ठीक है। फिर बोल रहा है एक्चुअल आवर्स वर्कड जो है सोलह हजार घंटे है, रिक्वायर्ड कैलकुलेट करो fixed overhead cost variance, overhead expenditure variance, volume variance, efficiency variance, capacity variance, एक को काहे छोड़ दिए, कैलेंडर वेरिएंस, उसको भी ले लेंगे, ठीक है। तो चलो जी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम सॉल्व करने जा रहे हैं साथ साथ में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एफ ओ वन क्या गिवन है क्वेश्चन में? हाँ जी, एक्चुअल पंद्रह लाख साठ हजार। एफ ओ टू क्या गिवन है क्वेश्चन में? हाँ जी, पंद्रह लाख। मतलब मजाक हो रहा है क्या यार, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है? नहीं नहीं भाई, बिल्कुल मजाक नहीं हो रहा है, सब जोरदार है। देखो एफ ओ थ्री निकालने के लिए मेरे को चाहिए actual days into standard rate per day चाहिए, बोलो हाँ यस। तो एक्चुअल डेज चाहिए मेरे को, कितने दिन लगे, तो क्या आपको दिन के बेसिस पे क्वेश्चन ने बात की है? बताओ, क्वेश्चन ने दिन के बेसिस पे बात की है? नहीं, क्वेश्चन ने आवर्स के बेसिस पे बात की है। Question wants to talk about hours not about days, ठीक है। अगर तुम सोचो कि भैया एक दिन में चौबीस घंटा होता है, मेरे पास पंद्रह हजार घंटे है, मैं चौबीस घंटे से डिवाइड कर दू, नहीं बेटा नहीं, ऐसा नहीं कर सकते तुम, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं करना, ये कारनामा नहीं, खतरनाक प्रूफ हो जाओगे तुम। तो जो भी तुम्हारा एक्चुअल आवर्स है उसको तुम स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई कर दो, standard rate per hour. Standard rate per hour कैसे आएगा भाई? पंद्रह हजार रुपए देने वाला था पंद्रह हजार घंटे के लिए, पंद्रह लाख रुपए, सॉरी पंद्रह लाख रुपए देने वाला था पंद्रह हजार घंटे के लिए, तो बेसिकली मैं कितना देने वाला हूँ, सौ रुपए पर आवर, ठीक है। पंद्रह लाख डिवाइडेड बाय पंद्रह हजार। Are we clear with this? Yes भैया। चलो जी इसको नोट करो। अब ले लो सोलह हजार घंटे, सोलह हजार घंटे को सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, actual hours into standard rate.
ये भी सेम आ जाएगा। और एफ ओ फाइव तुम्हारा हो जाएगा, एफ ओ फाइव, तुमको क्या लेना है, actual output into standard rate. Actual output कितना है, सात हज़ार आठ सौ, सात हज़ार आठ सौ unit into standard rate per unit क्या है, स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट हो जाएगा पंद्रह लाख डिवाइडेड बाय सात हज़ार पाँच सौ इंटू सात हज़ार आठ सौ, तो ये हो गया पंद्रह लाख साठ हज़ार। ठीक है जी बच्चों, हाँ जी भैया। चलो अब कैलकुलेट करें तो सबसे पहले cost variance, F O five minus F O one, तो fifteen lakh sixty thousand minus fifteen lakh sixty thousand, ये हो जाएगा जीरो। ठीक है, अब इसके बाद निकालना है तुम लोगों को आ, अपना एक्सपेंडिचर वेरिएंस और देन आपका एफिशिएंसी बोलते हैं हम लोग जिसको। पर यहाँ पर देखो एक चीज याद रखना, फिक्स ओवरहेड के अंदर एफिशिएंसी की बात नहीं होगी, यहाँ पर वॉल्यूम की बात होगी, कितना वॉल्यूम पे काम हुआ, वॉल्यूम पे तो एफिशिएंसी ही है, पर आप हम लोग इसको वॉल्यूम का नाम देके रखे हैं। ठीक है, तो एक्सपेंडिचर वेरिएंस निकालते हैं पहले, कैसे निकलेगा, F O two minus F O one, F O two कितना है पंद्रह लाख माइनस पंद्रह लाख साठ हजार, तो ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड एडवर्स। ठीक है, okay, volume variance F O five minus F O two, तो एफ ओ फाइव है पंद्रह लाख साठ हजार और एफ ओ टू है पंद्रह लाख, तो हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड फेवरेबल। ठीक है, तो वही सिक्सटी थाउजेंड प्लस माइनस होके जीरो आ रहा है तुम्हारा। ठीक है, इसके बाद निकालना है कैलेंडर वेरिएंस। देखो हमको क्वेश्चन सिर्फ दो ही बोला है, पर हम तीनों निकाल देते हैं, कैलेंडर, कैपेसिटी और एफिशिएंसी, तीनों निकाल देते हैं। ठीक है, ये देखो ये ये जो चीज है ये एफिशिएंसी के बारे में बात कर रहा है, इसका प्रूफ ही यही है कि देख लो इसके अंदर एक पोर्शन आपको देखने को मिलेगा एफिशिएंसी का। तो कैपेसिटी, एफिशिएंसी, कैलेंडर तीनों को मिलाकर, तीनों को मिलाकर कैलेंडर बात करता है भाई कैसे तुम पीरियड में बाइफोरगेट कर रहे हो फिक्स कॉस्ट को। ठीक है, कैपेसिटी बात करती है कि फिक्स्ड जो ओवरहेड्स कर रहे हो उसकी क्या कैपेसिटी है एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब करने की, और एफिशिएंसी बात करते हैं कि कितना ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हुआ है। तो वॉल्यूम जो है, volume is the portion that shows the effectiveness and efficiency of the fix overhead incur. ठीक है, तो इसलिए इसके अंदर एक पोर्शन आपको ये भी देखने को मिलता है। चलो, तो ये हो जाएगा F O three minus F O two, ये हो जाएगा F O four minus F O three, और ये हो जाएगा F O five minus F O four. ठीक है, ओके, तो कैपेसिटी है एफ ओ फोर सोलह लाख माइनस एफ ओ थ्री सोलह लाख।
माइनस सोलह लाख। एक मिनट रुको बच्चों, एक मिनट, आ, एक मिनट बस रुकना ना, ये हो गया, एक सेकेंड, एक बेटा एक हम लोग से मिस्टेक हो गई। क्या मिस्टेक हो गई भैया? बेटा यहाँ पर एफ ओ थ्री जो है उसके लिए कोई डेटा नहीं देके रखा था क्वेश्चन, तो हम लोगों को प्रीवियस वाले को कॉपी पेस्ट करना था और ये हमारे ध्यान से हट गया। ये हमारे ध्यान से हट गया कि अगर हमको डेटा नहीं देके रखा है एफ ओ थ्री के लिए तो हमको प्रीवियस वाले को कॉपी पेस्ट कर देना है, तो उस वजह से हमारे आंसर में मिस्टेक आते आते बच गई, बच गई, बच गई। अच्छा वो मेरे को अभी ध्यान में आया, जब मेरा एफ ओ थ्री आया तब मेरे को ध्यान में आया। तो F O three minus F O two, पंद्रह लाख माइनस पंद्रह लाख, क्योंकि कैलेंडर वेरिएंस क्वेश्चन निकालने नहीं बोला था तो कैलेंडर वेरिएंस जीरो आना चाहिए था, पर वो जीरो नहीं आ रहा था, तो मेरे को क्लिक किया दिमाग में, अरे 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 क्या मजेदार चीज हो रही है ये हमारे साथ। एफ ओ फोर बेटा सोलह लाख माइनस पंद्रह लाख, कोई बात नहीं भैया, कोई बात नहीं, यही उम्र है कर ले गलती से mistake. Okay okay okay, thank you बेटा, थैंक यू सो मच। गलतियां करोगे इस एग्जाम में बेटा चाटे पड़ जाएंगे आपको, ठीक है, मार्क्स के चाटे पड़ जाएंगे, मार्क्स सबके साथ नहीं देंगे, तो गलतियां नहीं करनी आपको, ठीक है। पंद्रह लाख साठ हजार माइनस सोलह लाख, माइनस सोलह लाख, तो ये हो गया चालीस हजार एडवर्स। क्लियर है सबको? चलो जी, या हो गया आपका पूरा क्वेश्चन समाप्त। इसको फटाफट से आप लोग नोट डाउन करने का कष्ट करेंगे और क्वेश्चन देख लेना ध्यान से एक बार भैया, एक बार ध्यान से क्वेश्चन जरूर पढ़ लेना, जरूरी है। लो जी, ठीक है बच्चों, ओके भैया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 15 और 16 सेम कॉन्सेप्ट में मैंने डाल के रखा हुआ है, तो दोनों में से एक क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊंगा और एक क्वेश्चन तुम लोग सेल्फ करोगे। तो क्वेश्चन नंबर 16 मैं करा देता हूँ, 15 तुम लोग सॉल्व कर लेना, ठीक है। दोनों सेम टू सेम क्वेश्चन है, देख लो। आपको क्वेश्चन वर्किंग डेज का डेटा देके रखा है, आपको वेरिएबल फिक्स्ड ओवरहेड का डेटा देके रखा है, मशीन आवर का डेटा देके रखा है और प्रोडक्शन का डेटा देके रखा है। तो सेम टू सेम क्वेश्चन है, तो एक आप करोगे सेल्फ, सेल्फ हेल्प करोगे और एक मैं करा दूंगा सॉल्व। 16 क्वेश्चन देखो, X Y Z limited furnish कर रहा है following information for the month of August 2020। क्या क्या बता रहा है देखना ध्यान से। बजट एक्चुअल आउटपुट देके रखा है थर्टी थाउजेंड बत्तीस पांच सौ, आवर्स देके रखा है आपको, फिक्स्ड ओवरहेड देके रखा है टोटलिटी में, वेरिएबल ओवरहेड देके रखा है टोटलिटी में, और वर्किंग डेज भी टोटल देके रखा है। बोल रहा है ओवरहेड वेरिएंसेस निकाल के बताओ, तो बेसिकली वेरिएबल भी निकालना पड़ेगा, फिक्स भी निकालना पड़ेगा। तो क्वेश्चन हम लोग सिंपली प्रोसीड करेंगे, पहले पूरा वेरिएबल की बात कर लेंगे, फिर पूरा फिक्स की बात कर लेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन को हम प्रोसीड करेंगे। तो यहां पर लिखते हैं वेरिएबल ओवरहेड्स वेरिएंसेस।
तो सबसे पहले निकालना है V O one actual, simple शब्दों में एक्चुअल ओवरहेड्स इनकर्ड। तो वेरिएबल ओवरहेड्स का एक्चुअल डेटा जो दे के रखा है ना, इसको उठा के लिख दो यहाँ पर। फिर लिखते हैं V O two. V O two में क्या करना था तुम लोगों को, actual hours into standard rate. तो एक्चुअल आवर्स कितने तुम्हारे, 33,000 घंटे। और एक्चुअल रेट कैसे निकलेगा भाई, जो भी तुम्हारा वेरिएबल ओवरहेड है उसको तुम नंबर ऑफ आवर से डिवाइड कर दो, तो पर आवर बजटेड रेट आ जाएगा। तुम्हारा जो बजटेड ओवरहेड था वेरिएबल वाला, उसको बजटेड नंबर ऑफ आवर से डिवाइड कर दो तो तुम्हारा रेट पर आवर आ जाएगा बजटेड। तो 60 डिवाइड बाय 30, 33,000 into 60,000 divided by 30,000, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर देगा, पर आवर स्टैंडर्ड रेट, इसको रिप्रेजेंट करेगा ये, ठीक है। तो 60,000 डिवाइडेड बाय 30,000 ये हो गया 2 रुपये, इंटू 33,000 कर दो तो ये हो जाएगा तुम्हारा 66,000 V O two. V O three भाई स्टैंडर्ड बेसिकली आउटपुट ले लो और आउटपुट बेस रेट निकाल लो। तो आउटपुट क्या है भाई, 32,500 एक्चुअल आउटपुट। एक्चुअल आउटपुट है तुम्हारा 32,500 इंटू स्टैंडर्ड रेट ले लो per unit. Standard rate per unit कैसे आएगा, जो भी तुम्हारा वेरिएबल ओवरहेड्स है उसको नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दो। इस बार नंबर देखो, सिंपल शब्दों में जब जब तुम लोग को स्टैंडर्ड रेट पर आवर निकालना है तो variable overhead divided by standard hours. जब भी तुमको पर यूनिट निकालना है variable overhead divided by standard unit. जब भी तुमको पर डे निकालना है variable overhead divided by number of days, ठीक है। सिंपल, तुमको भाई जिस बेसिस पे निकालना है तुम डिवाइड कर करके निकालते जाओ। तो ये भी हो जाएगा 60,000 डिवाइडेड बाय 30,000, तो what we are going to get, 2 into 32,500, तो ये आ जाएगा 65,000। क्लियर है सबको? यस। चलो फटाफट से निकाल लेते हैं variable overheads cost variance. VO3 minus VO2, VO1 sorry, 65,000 minus 68,000, तो यह आ जाएगा 3,000 adverse. Variable overheads expenditure variance. VO2 minus VO1, तो 66 minus 68, 2000 adverse. Variable overhead efficiency variance. VO3 minus VO2, 65 minus 66.
वन थाउजेंड एडवर्स, ठीक है, डन डन डन। लो जी, तो वेरिएबल वाला पोर्शन इस क्वेश्चन के अंदर का हमारा खत्म हो गया, तो इसको नोट कर सकते हो आप वेरिएबल वाला, फिर अपन प्रोसीड करेंगे फिक्स्ड पोर्शन में। ठीक है जी बच्चों, हाँ भैया चलो अब पूरा पूरा फिक्स्ड फिक्स्ड की बात करेंगे। तो सबसे पहले निकालते हैं एफ ओ वन, यानी कि actual fixed overhead. Actual fixed overhead कितना हो गया फिफ्टी, और बजटेड कितना है फोर्टी फाइव। एफ ओ टू कितना है फोर्टी फाइव। एफ ओ थ्री कैसे निकलता है, actual days into rate per day. Actual days कितना है छब्बीस, और रेट पर डे कैसे निकलेगा, रेट पर डे कैसे निकलेगा, जो भी तुम्हारा फिक्स्ड ओवरहेड है उसको बजटेड डे से डिवाइड कर दो। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड डिवाइडेड बाय पच्चीस दिन, तो पर डे अट्ठारह सौ रुपए आ रहा है बजटेड रेट। बजटेड रेट आ रहा है पर डे अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ को ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी सिक्स इंटू एटीन हंड्रेड, ठीक है। Actual days into standard rate per day, into standard rate per day यार है forty six thousand eight hundred. F O three actual hour, actual hours कितना है thirty three thousand into standard rate per hour, standard fix overhead rate per hour. तो ये कैसे निकलेगा, आवर्स से डिवाइड कर दो, किससे डिवाइड कर दोगे, आर से। तो forty five thousand divided by thirty hours, three thirty thousand hours, तो वन पॉइंट फाइव आ रहा है पर आवर रेट। वन पॉइंट फाइव क्या आ रहा है तुम्हारा पर आवर रेट बजटेड, इसको वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करो तो ये आ रहा है forty nine thousand five hundred. F O five, F O five मतलब actual output into standard rate, तो एक्चुअल आउटपुट कितना हो जाएगा, एक मिनट रुकना बच्चों, ओके यस, तो चलो F O five actual output कितना है बत्तीस हजार पांच सौ एक्चुअल आउटपुट है, और rate standard rate पर, पर यूनिट कितना है, स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट तुम्हारा है forty five thousand divided by thirty thousand, forty five thousand divided by thirty thousand per unit rate निकाला हूं ना। अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता कि यूनिट्स और आर सेम है, ठीक है। Forty five thousand divided by thirty thousand into thirty two point thirty two thousand five hundred, तो forty eight thousand seven hundred and fifty आ गया एफ ओ फाइव। तो ये पहले इतना नोट करो तुम लोग फटाक से, नोट इट डाउन बच्चों, note it down. Okay done done done.
ठीक है बच्चों, चलो जी चलो, तो ये तुम्हारा हो गया पांचों। अब हम लोगों को निकालना है वेरिएंसेस। तो सबसे पहले निकलेगा cost variance, fixed overhead cost variance, V O five minus V O one, ये दो हिस्सों में बढ़ जाएगा, एक हो जाएगा volume variance V O five minus V O two और एक हो जाएगा expenditure variance V O two minus, sorry मैं वी क्यों लिख रहा हूँ यार, I am so sorry बच्चों, F O five minus F O one, F O five minus F O two, F O two minus F O one. अब ये तीन हिस्सों में बढ़ जाएगा। कैलेंडर वेरिएंस जो भी देखो इसमें सब इसलिए निकाल रहा है, क्वेश्चन बोला था कैलकुलेट वेरिएंसेस, तो भाई इसका मतलब क्वेश्चन बोला सब निकाल, सब खत्म। ठीक है, capacity variance, efficiency variance, V O three minus V, फिर वी लिख रहे हो भैया, क्या कर रहे हो आप, F O three minus F O two, F O four minus F O three, F O five minus F O four. ठीक है, चलो डेटा डालो, निकालते जाओ फटाफट। Forty eight seven fifty minus पचास हजार, one two five zero adverse, forty eight seven hundred fifty minus forty five thousand, three seven five zero favourable. F O two, F O two का है forty five thousand minus F O one पचास हज़ार, पाँच हज़ार adverse, F O five, F O four forty nine five hundred, साढ़े सात सौ adverse, O four minus F O three forty six eight hundred, सत्ताईस सौ favourable, three minus F O two, ये हो जाएगा अट्ठारह सौ फेवरेबल।
ठीक है, चलो बच्चों क्लियर है सबको। ये तुम्हारा फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंसेस निकल गया पूरा, ठीक है। F O one actual, F O two budgeted, F O three actual days into rate per day standard वाला, F O four actual hours into rate per hour standard वाला, और F O five actual output into standard rate, ठीक है। तो ये एक्चुअल डेज के बेसिस पे, ये एक्चुअल आवर्स के बेसिस पे, ये एक्चुअल यूनिट्स के बेसिस पे, क्लियर है। और ये तो भाई गिवन गिवन रहता है क्वेश्चन में, एक्चुअल और बजटेड। बस फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंसेस इसलिए मेरे को इजी लगता है क्योंकि बहुत बहुत डायरेक्ट डायरेक्ट डेटा क्वेश्चन में गिवन रहता है और निकालना आसान हो जाता है। तो नोट कर लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या, क्वेश्चन नंबर 17 फिक्स्ड के ऊपर है फिर से। क्वेश्चन बोल रहा है number of budgeted working days 25 है, budgeted man hours per day, man hours per day देखे रखा है, मतलब टोटल मैन आवर्स कितने हो जाएंगे, ये दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आएंगे 25 दिन और एक दिन में 6000 घंटे काम होता है, तो 6000 इंटू पच्चीस इन टोटल 1.5 लाख घंटे काम हुआ है, one lakh fifty thousand hours काम चला है। आ रही है बात समझ में? यस, ठीक है। Output budgeted per man hours in unit एक, तो बोल रहा है हर घंटे कितना यूनिट्स, मतलब एक घंटे काम होता है तो एक यूनिट बाहर निकलता है, पर मैन आवर बोल के रखा है ना, मैन आवर। तो बेसिकली अगर 1.5 लाख घंटे काम हुआ है तो कितने यूनिट्स बन के बाहर निकले होंगे, कॉमन सेंस से बताओ, 1.5 लाख यूनिट्स बन के बाहर निकले होंगे। तो यूनिट्स में यहाँ लिख देता हूं जो कि बजटेड था, स्टैंडर्ड था, वो था 1.5 लाख, ठीक है। तो हमने एस्टिमेट किया कि 1.5 लाख यूनिट हम बना लेंगे इस डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। हाँ जी, बोल रहा है फिक्स्ड ओवरहेड्स कॉस्ट जितना हमने बजट किया था, एक्चुअल वर्किंग डे 27 निकल गए और मैन आवर 6300 पर डे निकल गए। तो बेसिकली एक्चुअल में कितना घंटे काम हुआ, एक्चुअल में कितना घंटे काम हुआ, 6300 इंटू सत्ताईस, एक्चुअल में 6273 आवर्स काम हुआ, सॉरी 6300 इंटू सत्ताईस, एक लाख सत्तर हजार, एक लाख सत्तर हजार एक सौ घंटे एक्चुअल में काम हुआ, एक्चुअल आवर्स, ठीक है। तो स्टैंडर्ड आवर 1.5 लाख था, एक्चुअल आवर 1,70,100 घंटे। बोल रहा है actual output per man hour in units, बोल रहा है एक्चुअल में एक घंटे में कितना यूनिट्स बनाए हम, तो हम 0.9 यूनिट्स बनाए एक्चुअल में एक घंटे में। तो अगर मैंने 1,70,100 घंटे काम किया है और एक घंटे में 0.9 यूनिट्स बना के दिया है तो टोटल कितने यूनिट्स बनाए होंगे, तो यूनिट्स बताओ, यूनिट्स 1,70,100 इंटू पॉइंट नाइन, अगर एक घंटे में बनाया तो 1,70,100 इंटू पॉइंट नाइन, तो यार है बेटा one lakh fifty three thousand ninety units. तो इतने यूनिट्स मैंने मैन्युफैक्चर करके दिए हैं ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। हाँ जी, 1.5 लाख यूनिट सोचा था, one lakh fifty three thousand ninety units बना के दिए हैं। एक्चुअल फिक्स ओवरहेड 1,56,000 का है, बोल रहा है कैलकुलेट करो एक्सपेंडिचर, वॉल्यूम और फिक्स कॉस्ट। तो बेटा फिक्स कॉस्ट होता है F five, F O five minus F O one होता है, वॉल्यूम होता है F O five minus F O two, और एक्सपेंडिचर होता है F O two minus F O one. तो अगर इस क्वेश्चन में देखोगे तो हमको सिर्फ F O one, F O two और एफ ओ फाइव निकालना है, बस क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो बस इतना ही हम निकालेंगे यहाँ पर। तो, तो निकालते हैं F O one, F O one F O two तो निकालना भी नहीं पड़ेगा, क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है वन लाख फिफ्टी सिक्स और डेढ़ लाख एक्चुअल और स्टैंडर्ड। एफ ओ थ्री निकालना पड़ेगा, तो एक्चुअल आउटपुट ले लो। एक्चुअल आउटपुट कितना है तुम्हारा, one lakh fifty three thousand ninety है एक्चुअल आउटपुट, इंटू कर दो स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट से। तो स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट तुम्हारा क्या है, स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट, तो डेढ़ लाख मैंने सोचा था खर्चा standard, standard cost is one lakh fifty thousand and standard unit is one lakh fifty thousand, तो कितना आएगा भाई, एक रुपया आएगा पर यूनिट कॉस्ट, एक रुपया आएगा, क्योंकि मैंने स्टैंडर्ड कॉस्ट सोचा था डेढ़ लाख और स्टैंडर्ड यूनिट सोची थी डेढ़ लाख, तो मैंने पर यूनिट कॉस्ट स्टैंडर्ड के फॉर्मेट में सोची थी एक रुपए, एक रुपए पर यूनिट, तो यार है one lakh fifty three thousand ninety आ गया। एफ ओ फाइव है ये, सॉरी एफ ओ फाइव। तो सबसे पहले निकाल दो cost variance, F O five minus F O one, one lakh fifty three thousand ninety minus one lakh fifty six thousand, ठीक है। फिर आएगा एफिशिएंसी वेरिएंस, एफिशिएंसी नहीं volume variance, F O five minus F O two, तो one lakh fifty three thousand ninety minus डेढ़ लाख, और फिर आएगा तुम्हारा expenditure variance, F O two minus F O one, तो डेढ़ lakh minus one lakh fifty six thousand, ठीक है जी। One lakh fifty three thousand ninety minus one lakh fifty six thousand, तो ये आएगा बेटा two nine one zero adverse, one lakh fifty three thousand ninety minus one lakh fifty thousand, ये आएगा three zero nine zero favourable, one lakh fifty thousand minus one lakh fifty six thousand, ये आ जाएगा छः हज़ार एडवर्स। क्लियर है सबको? लो जी, नोट इट डाउन बच्चों, note it down, very easy question it is, इसलिए बोलता हूँ fix overhead variances are like so easy. क्यों इजी पढ़ते हैं? क्योंकि ऐसे बहुत बहुत सारा डेटा डायरेक्टली दिया रहता है। फटाफट से इसे नोट डाउन कर लो, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करें, अठारहवां क्वेश्चन। हाँ भैया करो करो। फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है from the cost record of the company for the month of July. एक सेकेंड, इसका क्वेश्चन का बाकी पोर्शन मेरे को इसके साइड में लाने दो। हाँ जी, तो आपको मटेरियल परचेज दे के रखा है, मटेरियल कंज्यूम दे के रखा है। हमको किससे मतलब है? हमको तो कंज्यूम से मतलब है।
एक्चुअल वेजेस पेड फॉर दे के रखा है, फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड इनकर दे के रखा है, फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड बजटेड दे के रखा है, यूनिट्स प्रोड्यूस दे के रखा है, स्टैंडर्ड रेट्स और प्राइस दे के रखा है, डायरेक्ट मटेरियल का ये है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड, अ, इनपुट ये है दस पीस पर यूनिट, ठीक है। डायरेक्ट लेबर रेट छः रुपये पर आवर है और स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट ढाई two point five hour per unit है। ओवरहेड्स दे के रखा है आठ रुपये पर लेबर आवर। आपको बोल रहा है कैलकुलेट करो प्राइस वेरिएंस, मटेरियल का यूसेज का, लेबर का रेट और एफिशिएंसी और fixed overhead expenditure efficiency capacity, इतना निकालना है आपको क्वेश्चन बोल रहा है, ठीक है। हाँ जी, तो अब निकाल लेंगे क्या? बिल्कुल निकाल लेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मटेरियल निकालेंगे, वही लाइन से चलेंगे, मटेरियल निकालेंगे, लेबर निकालेंगे, फिर ओवरहेड्स निकालेंगे। सबसे पहले M one actual quantity into actual rate, ठीक है। तो एक्चुअल क्वांटिटी कितनी है? इक्कीस हजार पीस, और एक्चुअल रेट कैसे आएगा? इसको इससे डिवाइड कर दो, नब्बे हजार डिवाइडेड बाय बाईस हजार कर दो तो पर यूनिट रेट आ जाएगा। परचेज का रेट आ जाएगा तुम्हारा ninety thousand divided by twenty two thousand into twenty one thousand, तो ये आ रहा है eighty five thousand nine hundred nine, ठीक है। Easy, actual quantity into actual rate लेना था, एक्चुअल क्वांटिटी में कंज्यूम्ड लेना है, ये चीज ध्यान में रखना। M two actual quantity into standard rate, twenty one thousand into four point five, ninety four thousand five hundred. और सिर्फ एम फोर की जरूरत पड़ेगी, एम थ्री की जरूरत क्वेश्चन में नहीं है कि क्वेश्चन यूसेज प्राइस वेरिएंस पूछा है बस। तो एम फोर निकाल लेंगे, standard standard quantity for actual production into standard rate, ऐसे करके हम लोग करते हैं। पर यहाँ पर एक्चुअल आउटपुट हमको दे के रखा है क्वेश्चन नाइनटीन हंड्रेड, तो इसका यूज करके निकालते हैं। उन्नीस सौ into standard rate per unit. तो देखो यहाँ पर देखना कैसे निकलेगा। स्टैंडर्ड इनपुट आपको देके रखा है क्या, दस पीस डालोगे तब एक यूनिट बाहर निकलेगा, दस पीस डालोगे तब एक यूनिट बाहर निकलेगा। तो एक यूनिट को बनाने के लिए दस डालना पड़ता है, और एक पीस का रेट जो है वो फोर पॉइंट फाइव है। एक पीस को परचेस करने का रेट फोर पॉइंट फाइव है, स्टैंडर्ड की बात करूं ना, स्टैंडर्ड की।
तो 10 पीस को परचेस करने के लिए कितना लग जाएगा, 45 रुपए लग जाएगा, बोलो हाँ। 45 is going to be the requirement for purchase of 10 piece. अब ये 45 रुपीस में जो आप 10 पीस कर, परचेस करके लाओगे, इससे एक यूनिट बन के बाहर निकलेगा। कितना यूनिट बन के बाहर निकलेगा, एक यूनिट। तो कायदे से एक यूनिट के पीछे कितना स्टैंडर्ड कॉस्ट लग गया पर यूनिट, 45। आ रही बात समझ में? तो यहां लिख दो 45, तो 1900 इंटू 45, ये ज्यादा इजी पड़ता है इसलिए मैंने ऐसे कराया इसको। 85,500। Are we clear with this? Yes. फटाफट से मटेरियल वेरिएंसेस निकाल लेंगे, हो गया। हाँ, मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, कॉस्ट तो बोला ही नहीं, यूसेज और प्राइस बोला है। M four minus M two, eighty five five hundred minus ninety four thousand five hundred, नौ हज़ार adverse. Ninety four five hundred minus eighty five nine zero nine, ninety four five hundred minus eighty five nine zero nine, eight eight five nine one favourable. Clear है सबको? यस, चलो नोट डाउन कर लो इसको। क्लियर? हाँ जी भैया। चलो नेक्स्ट, मटेरियल वेरिएंसेस हो गए, प्राइस वेरिएंसेस निकालते हैं। इस पेज में सिर्फ एक ही डेटा है और वो भी ओवरहेड्स भी काम आएगा। लेबर वेरिएंसेस निकालेंगे। एल वन क्या होता है? Actual time paid for into actual rate. Question में डायरेक्टली देके रखा है 25,750, कोई दिक्कत नहीं है। Actual time paid for into standard rate. चलो एक्चुअल टाइम पेड फॉर, कितना देर काम किए हैं labours, 5150 hours into standard rate यहाँ देके रखा है छह रुपए पर आवर लेबर का, छह रुपए पर आवर, छह रुपए पर आवर। ओके भैया, थर्टी थाउजेंड नहीं, three zero nine zero zero. L five बस और लगेगा, सीधा आउटपुट बेस पे निकालते हैं, ठीक है। Actual output into standard rate per unit.
उन्नीस सौ था। चलो स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट निकालते हैं। तो देखो स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट है ढाई घंटे एक यूनिट को बनाने में, मतलब हमको 2.5 आवर्स लग जाते हैं लेबर के एक यूनिट का प्रोडक्शन करने के लिए। हम लेबर को हर घंटे का छह रुपए देते हैं, तो हम कायदे से एक यूनिट के पीछे लेबर को कितना पेमेंट करेंगे, 2.5 इंटू सिक्स, पंद्रह रुपए पे करेंगे लेबर को एक यूनिट बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि वो लेबर एक घंटे का छह रुपए लेता है और वो ढाई घंटे लगाता है एक यूनिट को बनाने में, तो 2.5 आवर इंटू सिक्स हम उसको पंद्रह रुपए एक यूनिट बनाने का देंगे स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड, ठीक है। तो इंटू नाइनटीन हंड्रेड कर दो तो यार है twenty eight thousand five hundred, that's it, ठीक है। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है, वही रेट एफिशिएंसी, बस। L two minus L one, तीस हज़ार नौ सौ, पच्चीस सात सौ पचास, अट्ठाईस पाँच सौ, तीस हज़ार नौ सौ। लो जी हो गया, नोट डाउन करो इसको, नोट इट डाउन बच्चों, note it down. Labour variances, ऐसा क्वेश्चन जिसके अंदर मटेरियल भी दिख रहा है, लेबर भी दिख रहा है, ओवरहेड्स भी दिख रहा है, वेरिएबल बस मिसिंग है, फिक्स की बातें की है क्वेश्चन ने। हाँ ओके, फिक्स की बातें की है, वेरिएबल बस मिसिंग है। लास्ट थिंग निकाल लेते हैं बच्चों, fixed F O one actual overheads, actual overheads question में गिवन है, ये देखो forty six forty two budgeted, F O two budgeted overheads forty two thousand. देखो ये दो चीज देखे तो क्वेश्चन हमारा आधा गेम वैसे ही आसान कर देता है। अब हम लोगों को निकालना पड़ेगा एफ ओ फोर और एफ ओ फाइव, ठीक है, क्योंकि दोनों की रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन में, एफ ओ थ्री की नहीं। तो एक्चुअल आवर्स जो भी होंगे तुम्हारे into standard rate per hour. Actual hours बेटा क्वेश्चन में फाइव वन फाइव जीरो दे के रखे थे और स्टैंडर्ड रेट यहाँ पर दे के रखा है शायद पर आवर। हाँ ये देखो आठ रुपए पर आवर स्टैंडर्ड रेट दे के रखा है ओवरहेड्स का, ठीक है, तो आठ रुपए five one five, five one five zero into आठ रुपए, यार है forty one thousand two hundred. और एफ ओ फाइव तुम्हारा जो भी एक्चुअल आउटपुट है into standard rate. तो एक्चुअल आउटपुट है 1900। इसका स्टैंडर्ड रेट कैसे आएगा समझो, एक यूनिट को बनाने में लग रहे हैं ढाई घंटे, एक यूनिट को बनाने में लग रहे हैं ढाई घंटे, और एक घंटे का ओवरहेड्स लग रहा है आठ रुपए, एक घंटे का ओवरहेड्स लग रहा है आठ रुपए, तो 2.5 इंटू एट बच्चों बीस रुपए देना पड़ेगा एक यूनिट के पीछे ओवरहेड्स के लिए, बीस रुपए देना पड़ेगा एक यूनिट के पीछे ओवरहेड्स के पर्पस के लिए। तो यहां लिख दो twenty, two zero twenty, two zero twenty, thirty eight thousand. Clear है सबको? यस। चलो फटाफट से वेरिएंसेस निकाल लेते हैं। अगेन एक्सपेंडिचर, एफिशिएंसी और कैपेसिटी, बस एक्सपेंडिचर वेरिएंस, एफिशिएंसी और एक सेकेंड और कौन सा था, एक और कैपेसिटी कहाँ गया, हाँ ये रहा। लो जी, तो चलो तीनों निकालते हैं। F O two forty two thousand minus forty six thousand, F O five thirty eight minus forty one two hundred, और F O four forty one two hundred minus forty two, sorry अच्छा एफ ओ थ्री भी अपने को निकालना पड़ेगा कैपेसिटी के लिए, ओके। लेकिन एफ ओ थ्री के लिए क्वेश्चन में डेटा नहीं दिया है, तो एफ ओ थ्री के लिए क्योंकि क्वेश्चन में डेटा नहीं देके रखा है तो F O three is going to be photocopy of F O two. F O two का क्या हो जाएगा, फोटोकॉपी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू थाउजेंड। चलो forty two thousand minus forty two thousand minus forty six thousand, चार हजार adverse, thirty eight thousand minus forty one thousand two hundred, तीन हजार दो सौ adverse, forty one thousand two hundred minus forty two thousand आठ सौ एडवर्स। क्लियर है सबको? ओके चलो नोट कर लो इसको। एफ ओ थ्री के लिए क्वेश्चन में डेटा क्यों नहीं दिया है? ओके बच्चे पूछ रहे हैं भैया एफ ओ थ्री के लिए क्वेश्चन में डेटा, बेटा मेरे को दि-, दिन ढूंढ के दिखा, डेज, नंबर ऑफ डेज तेरे को कहाँ दिए? पूरे क्वेश्चन में number of days, actual days, standard days कहाँ दे के रखे? नहीं दे के रखे ना, तो बस फिर उसका डेटा ही नहीं है। एफ ओ थ्री का डेटा था आवर्स का, एफ ओ फाइव का डेटा था आउटपुट का, एफ ओ टू दिया था, एफ ओ वन दिया था, तो एफ ओ टू का फोटो कॉपी कर देंगे एफ ओ थ्री को, क्योंकि क्वेश्चन में डेटा नहीं था। Note it down.
Note it down, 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 note it down. ठीक है बच्चों, लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग प्रस्थान कर रहे हैं। तुम्हारा नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, इस पूरे चैप्टर का ही लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। फिर से अगेन एक फुल फ्लैज क्वेश्चन है जिसके अंदर अलग-अलग वेरिएंसेस आपसे पूछेंगे मटेरियल, लेबर, ओवरहेड्स के। एसपी लिमिटेड प्रोड्यूस करे एक प्रोडक्ट टेम्पेक्स जो कि सोल्ड होता है दस किलो के पैकेट में, मतलब एक पैकेट में दस किलो होता है ये, ठीक है। Standard cost card per packet of Tempex as follows. तो बोल रहे हैं डायरेक्ट मटेरियल दस किलो लगता है पैंतालीस रुपए के भाव से साढ़े चार सौ, डायरेक्ट लेबर आठ रु-, आठ घंटे का लगता है पचास रुपए के भाव से चार सौ, वेरिएबल ओवरहेड्स भी आठ घंटे के लगते हैं, दस रुपए पर आवर देना पड़ता है तो अस्सी रुपए, फिक्स्ड ओवरहेड्स तुम्हारे दो सौ के लगते हैं, तो इन टोटल तुमको लग जाता है वन वन थ्री जीरो। बोल रहा है budgeted output for third quarter of the year, जहां पर दस हजार किलो था जो कि एक्चुअल आउटपुट नौ हजार किलो था, तो बजटेड आउटपुट देके रखा है दस हजार किलो, पर हमारा एक्चुअल बना नौ हजार किलो। डायरेक्ट मटेरियल आठ हजार नौ सौ किलो फोर्टी सिक्स के भाव से, डायरेक्ट लेबर सात हजार किलो फिफ्टी टू के भाव से, और वेरिएबल ओवरहेड्स इनकर हुआ इतना, फिक्स्ड ओवरहेड्स इनकर। बोल रहा है you are required to calculate material, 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 usage price और कॉस्ट, लेबर एफिशिएंसी और rate variance, cost variance, variable overhead cost variance, fixed overhead cost variance. तो वेरिएबल और फिक्स का तो सिर्फ कॉस्ट वेरिएंस निकालना है, तो ओवरहेड्स का तो काम एकदम आसान हो गया, और मटेरियल और लेबर तो हमारे खून में दौड़ता है। तो ओवरऑल क्वेश्चन बहुत ईजी है, बस बड़ा है, इजी क्वेश्चन है, बस बड़ा है। तो सबसे पहले निकाल लेते हैं material variances. M one actual quantity into actual rate. तो वैसे क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है चार लाख नौ हजार चार सौ। M two actual quantity into standard rate. Actual quantity ये देखो आठ हजार नौ सौ किलो इंटू स्टैंडर्ड रेट पैंतालीस रुपये पर किलो, पैंतालीस रुपये पर किलो, आठ हजार नौ सौ एक्चुअल क्वांटिटी जो लगा पैंतालीस रुपये पर किलो रेट है चार लाख पाँच सौ, ठीक है। एम वन एम टू लगेगा कॉस्ट और रेट और यूसेज, एम फोर लगेगा, M four actual output into standard rate. Actual output नौ हज़ार किलो गया और स्टैंडर्ड रेट कितना है? स्टैंडर्ड रेट बेटा इस चीज को समझना ध्यान से तुम लोग, यहां पर दस किलो का, एक मिनट, चलो पैंतालीस, फोर्टी फाइव पर के जी ले लो, नौ हज़ार किलो बन के आया है फोर्टी फाइव पर के जी।
नौ हज़ार इंटू फोर्टी फाइव, चार लाख पाँच हज़ार, ठीक है। मैं तुम लोग को दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये बताना चाह रहा था कि नौ हज़ार किलो बन के निकला है, नौ हज़ार के जी बाहर निकला है। एक पैकेट, एक पैकेट जो होता है तुम्हारा, उसके अंदर दस किलो मैं डाल देता हूँ और पैकेट को सील कर देता हूँ। तो बेसिकली नौ हज़ार डिवाइडेड बाय दस, तुम सिर्फ नौ सौ पैकेट का आउटपुट बाहर निकालोगे। तो यस गाइस, तो नौ हज़ार डिवाइडेड बाय दस, तुम सिर्फ नौ सौ पैकेट्स बनाओगे, नौ सौ पैकेट्स तुम बनाओगे, तो ये तुम्हारा जो आउटपुट बन के आया है वो नौ सौ पैकेट का बन के आया है। तो नौ सौ पैकेट और एक पैकेट के पीछे आप कर रहे हो साढ़े चार सौ का खर्चा मटेरियल के लिए, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड खर्चा जो कर रहे हो मटेरियल के लिए एक पैकेट के पीछे वो कर रहे हो साढ़े चार सौ का, ठीक है। तो इसलिए नाइन हंड्रेड इंटू फोर फिफ्टी मैं ऐसा बोल रहा था, लेकिन सीधा नाइन थाउजेंड इंटू फोर्टी फाइव भी कर दोगे, बात एक ही है। बट जो ऑब्जर्वेशन हमारी बन के आती है वो ऐसी बननी चाहिए। आ रही बात समझ में? ऑब्जर्वेशन कुछ इस प्रकार से दिखनी चाहिए, ठीक है। बाकी तुम्हारा हाथ पैर नहीं दिखना चाहिए, है ना, जो कि दिख जाएगा तो गड़बड़ी हो जाएगी, फिर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होगी अननेसेसरी, है ना। तो इसीलिए इस चीज को ध्यान में रखना बहुत अच्छे से, ठीक है। हाथ पैर मतलब समझ रहे हो ना, लॉजिक लॉजिक लॉजिक, बवंडर आ जाएगा बेटा, बवंडर। हम्म, चलो, material usage variance, material price variance, material cost variance, M four minus M one, M two minus M one, M four minus M two, ठीक है। तो ये तुम लोगों को डेटा फीड कर रहे हैं और खुद से निकालना है, सेल्फ सर्विस करना, ठीक है। खुद से आपको निकाल लेना है इसको, बहुत आसान टॉपिक है। और तुम लोग बोलोगे भैया क्यों, भैया क्यों, तो बेटा कुछ पोर्शन तो होमवर्क में लेके जाना पड़ता है, तो ये तुम्हारा होमवर्क है, निकाल लेना, ठीक है। मैं आगे बढ़ता हूँ और नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है, हमको कोई दिक्कत नहीं है, हमने दिक्कत नहीं है, हमने दिक्कत नहीं है। चलो एल वन निकालेंगे फटाफट से सारे बच्चे। एक्चुअल बेटा three lakh sixty four thousand actual, ठीक है। L two actual time paid for into standard rate. तो एक्चुअल टाइम बच्चा कितना है, देखो यहाँ पर सात हजार घंटे हैं और स्टैंडर्ड रेट पचास रुपए पर आवर है।
पैंतीस लाख रुपए। बेटा अब तो तुम लोग को मजाक टाइप लगना चाहिए क्वेश्चंस। क्यों मजाक टाइप लगना चाहिए बेटा? इतने क्वेश्चन करने के बाद देखो मैं मान के चल रहा हूं ना तुम लोग और क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए हो, और यहाँ पर मैंने इतने सारे क्वेश्चन करा लिए चैप्टर का, क्योंकि वेटेज बहुत ज्यादा बन जाता है एग्जाम में, तो इसलिए इस चैप्टर को स्पेशल अटेंशन देने की जरूरत पड़ रही है। स्पेशल अटेंशन का रीजन है इतने सारे क्वेश्चन करना। तुम लोग को लगेगा भैया कुछ ज्यादा ही क्वेश्चन ले ले रहे हो आप, पर नहीं बेटा कोई बात नहीं। चलो तो एक्चुअल आउटपुट तुम फिर से अगर लेना चाहो तो यहां पर आठ घंटे और पचास रुपए के भाव से तुम एक पैकेट के पीछे चार सौ पे कर रहे हो। अब मैं तुमको लॉजिक से ही बता रहा हूं, कितने पैकेट बनाया हूं, नौ सौ पैकेट बनाया हूं, नौ हजार किलो बाहर निकाला, दस दस किलो का पैकेट बना दिया, नौ सौ पैकेट बन गया। एक पैकेट के पीछे, ये देखो लिखा है ना standard cost card per packet, एक पैकेट के पीछे मैंने चार सौ रुपए का लेबर दिया है, एक पैकेट के पीछे चार सौ रुपए का लेबर मैंने दिया है। तो नौ सौ पैकेट बनाया हूं, चार सौ रुपए का लेबर दिया हूं, तो actual output into standard rate नौ सौ इंटू चार सौ रुपए का लेबर, तो यार है बेटा छत्तीस लाख रुपए, थर्टी सिक्स रुपए। Are we communicating? Yes. चलो फटाफट से निकाल लेंगे लेबर कॉस्ट एफिशिएंसी। अच्छा ये मैं निकाल दिया हूँ, वेरिएंसेस तुम लोग फाइंड आउट कर लेना, ठीक है। अगेन तुम्हारा होमवर्क है, वेरिएंसेस तुम लोग फाइंड आउट कर लेना, बहुत ईजी है। देखो कौन सा कौन सा लेबर कॉस्ट निकालना है, एफिशिएंसी निकालना है और रेट निकालना है, बस इतना ही निकालना है। ये तुम लोग निकाल के रखोगे। नेक्स्ट हम लोग को वेरिएबल में क्या निकालना है, बस वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस निकालना है। कॉस्ट वेरिएंस मतलब V O one minus V O three minus V O one, तो वी ओ थ्री निकालना है और वी ओ वन निकालना है। वी ओ थ्री आउटपुट कितना है, नौ सौ इंटू रेट, रेट ये देखो अस्सी रुपए पर पैकेट, अस्सी रुपए पर पैकेट स्टैंडर्ड रेट, ठीक है। नौ सौ पैकेट बनाया और अस्सी रुपए पर पैकेट स्टैंडर्ड रेट, तो नौ सौ इंटू अस्सी ये हो जाएगा seventy two thousand V O three. V O one actual seventy two thousand five hundred, तो V O three minus V O one करोगे, वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस तुम्हारा आ जाएगा। फाइनली एफ ओ वन निकालना है और एफ ओ फाइव निकालना है फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस के लिए। वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस हो गया, फिक्स्ड ओवरहेड। एफ ओ वन क्या हो जाएगा, एक्चुअल सीधा उठा लो one lakh ninety two thousand. बेटा डेटा क्वेश्चन में देके रखा है, बस अपने को यूज करने आना चाहिए, बस हमको यूज करने आना चाहिए। Actual output into variable overhead दो सौ, नाइन टू जा एटीन, एक लाख अस्सी हजार। तो कॉस्ट वेरिएंस कितना आ जाएगा, एक लाख अस्सी माइनस वन नाइनटी टू, बारह हजार एडवर्स, ठीक है। तो ये तुम्हारा फिक्स्ड आ जाएगा। तो वेरिएंसेस निकाल लेना तुम लोग, ठीक है। ये मैंने तुम लोग को निकाल के दिखा दिया और ये क्वेश्चन जेन्युइनली बहुत इजी क्वेश्चन था। बस क्यों तुमको ये क्वेश्चन भयंकर दिख रहा था, बड़ा दिख रहा था, बड़ा, पर है एकदम इजी क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल नहीं यूज हुए, सब डेटा डायरेक्ट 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 देके रखा है, एवरीथिंग इज डायरेक्ट। पैकेट वाला लॉजिक हो तो तुम लोगों को समझ में आ गया होगा कि 9000 किलो बना, पर 9000 किलो आउटपुट नहीं है, 9000 किलो तो बन के निकला। एक पैकेट के अंदर 10 किलो डाल दूंगा तो 900 पैकेट इज माई आउटपुट। तो इसलिए मैंने पैकेट के बेसिस पे निकाला, तो 900 पैकेट इंटू साढ़े चार सौ स्टैंडर्ड रेट पर पैकेट, 900 पैकेट इंटू चार सौ स्टैंडर्ड रेट पर पैकेट, 900 इंटू अस्सी स्टैंडर्ड रेट पर पैकेट, 900 इंटू दो सौ स्टैंडर्ड रेट पर पैकेट। आ रही है बात समझ में? तो ये एक पैकेट का था, ये देखो पर पैकेट का कॉस्ट काट दिया हुआ था। तो इसको अभी नोट कर लो तुम लोग, और इसके साथ तुम्हारा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग चैप्टर हमारे साइड से होता है खत्म। यस गाइस, बहुत डराने वाला चैप्टर है, बहुत एग्जाम में परेशान करने वाला चैप्टर है, बट अब मेरे को ऐसा लग रहा है कि इस इन लेक्चर्स के बाद में तुम लोगों का स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का डर जरूर खत्म हो गया होगा। अगर ऐसा है तो जनरल रिव्यू मेरे को जरूर प्रोवाइड करना, मेरे तक पहुंचाना अपना रिव्यू तुम लोग, ठीक है, कि हाँ भैया स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में अब दम आ रहा है, दम बढ़िया जोरदार, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ में, तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.